हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग दोस्तों Microsoft Word के इस चेबर में आप सब का स्वागत हैं लास्ट वीडियो में दोस्तों हमने सीखा था कि कैसे आप पिक्चर का फॉर्मेट टाइब यूज कर सकते हो आल्मॉस्ट मैंने आपको सारे उप्षण बता दिये थे सिवाए दो अप्षण के जहां पर रह गया था एक रैप का उप्षण और एक अलाइंग का उप्षण तो दोस्तों आज की वीडियो में हम सिखेंगे रैप उप्षण के बार में दोस्तों रैप एक बड़ा उप्षण है यसलिए आपको इशली वीडियो में इसके बार में नहीं बताया जिसमें आपको in front of text behind text edit with points कही सारे आप्षण मिलत रहा है तो चल दें सेधा computer skin पर और करते हैं आज का टॉबिक तो जैसे कि दोस्तों आगे हम computer skin पर और topic है हमारा wrapping तो सबसे पहले दोस्तों बात करें कि wrap होता क्या दोस्तों wrap की मदद से यह होता है कि आपका जो text है और जो object है यानि picture है या shape जो भी है वो आपस में कैसा रियक्ट करेंगे यानि कि अगर को इमेज आप ले रहे हो तो टेक्स के साथ कैसा वहाँ पर परफॉर्म करेगा यह होता है रैपिग में सबसे पहले हम एक इमेज यहां पर लेता है तो आप धियान दो कि मैंने कर्सर यहाँ रखा हुआ है और यहां इंसर्ट में जाएके आपको पिचर पर क्लिक करना है और यहां आपकी library खुल जाएगे अब जो भी image आपको यहां पे लगाना है आप ले लो insert पे click करो image आगे इसका size में थोड़ा सा छोटा कर लेता हूं यहां पे size में जाएगे हमने यहां पे size इसका डाल दिया और यह size यहां पे आगे अब जब आप इसको click करोगे format में जाओगे wrap में सबसे पहला option आपको मिलता inline with text inline with text मतलब कि जैसे कि आप line क्या होती है आप यह video लिखे रहे है तो इसी तरह किसे आप देखो कि 2 से पहले क्या आ रही है image आ रही है तो inline हो गया यह जानि कि जो text आप लिखे रहे हो उसमें line में यह आ रहा है दूसरे option की बात करूँ जब आप इसी पे जाओगे और यहां मने अगला option लिया यहां पे square का square में क्या होगा कि आप इसे जहां भी रखोगे वहां पे इसके side में आप देखोगे यहां पे क्या portion आ रहा है square का portion आ रहा है थोड़ा इस practical को समझाने के लिए मैं इसका जो background है वो remove कर देता हूँ आपको remove background पे जाना है और यहां पे जो भी इसका background आप भटाना चाहते हो यहां भटा सकते हो कुछ इस तरह से तो यह यहां पे हम keep changes कर देते हैं इसका background हट गया यह दोस्तों मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था अगर आपने वह इसका part 1 नहीं देखा है तो आप square मतलब क्या होगा एक चोक और हिस्सा यानि चारो तरफ से देखो आप बराबर portion में जो text है एक square field को छोड़के बटा हुआ अब आप इसी पे जाके अगर यहां पे wrap text में करते हो tight या through आप देखो कुछ फर्क नजार आ रहा आपको कि जितना भी यह adjust हो सकता है tight और through में क् जितना भी यह text image के साथ cooperate कर सकता है adjust हो सकता है उतना यह यह यहँआप adjust हो जाएगा इसके बाद अगला option जो आपको यहां पे मिलता है top and bottom इसमें क्या होता है कि कुछ हिस्सा top हो जाता है कुछ हिस्सा bottom हो जाता है और जो आपकी image है वो बीच में आ जाती है अगला option यहां पर हम देखें तो अगला option आपको मिलता है behind text तो जैसा कि आप देखो हो मैंने behind text पर click किया तो जो आपकी image है वो text के पीछे आ गई है और image उसके ऊपर आ गया इसके बाद यहीं पर चलते है अगला option आपको मिलता है in front of text तो आप देखो कि जो text है यह उसके ऊपर आगे जैस अगले option की बात करते है edit wrap points इसमें क्या होता है कि जो यह wrapping apply हो रही है वो आप अपने हिसाब से कर सकते है जैसे कि यहाँ पर आपको point मिल गया है अब मैंने यहाँ पर इस point को आगे कर दिया देखिए यहां से wrapping हो रही है इसको left click से आप select कर सकते है और अपने हिसाब से आप इसको apply कर सकते हो तो अलग type से जैसे भी मुझे wrapping करनी है वह मैं यहाँ पर कर पा रहा हो कुछ इस तरह से ठीक है तो आप जैसे wrapping करना चाहो इसमें देख पा रहे हो आप जैसे भी wrapping करना चाहो और wrap point की मतदर से आप इसमें कर सकते हो अगला option दोस्तों आपको यहाँ पर मिल आपने कर लिया अब यहाँ पर अगर मैं कर देता हो move with text क्या कर रहे है move with text देखो select है न साइड में अब क्या होगा कि जब मैं यहाँ पर cursor रखता हूं document के आगे और मैं enter press करता हूं तो क्या हो रहा है कि image भी नीचे जा रही है आप notice करो image नीचे जा रही है लेकिन अगर मैं इसकी position को fix कर देता हूं आपने select किया यहाँ जाके इसकी जो position है उसको मैंने क्या कर दिया fix कर दिया अब जब मैं यहाँ से enter करूँना तो image भी है लेकिन जो text है वो नीचे जा रहा है clear हो रहा है दोस्तों तो यहाँ पर scene क्या है कि अगर आप यहाँ पर करते हो move with text तो जब इसके बाद यहीं पर आप आते हो तो अगला option जो आपको मिलता हो more layout option होता है मतलब सीधी बात यहाँ पी जो आपको option मिले वो आपको shortcut में मिले यहाँ पर आपको manual मिल जाएगा जैसे कि आपने अभी inline with text use किया square use किया tight use किया तो आप वहां से भी select कर सकते हो और manually यहाँ प आपको यहाँ पर मिलता है वो मिलता है set as default अब set as default में क्या होता है दोस्तों कि जब भी कोई image आप लेते हो तो यहाँ पर आपको layout देख रहे है जो यह option देख रहे है wrapping के इन में से एक option select होगा जैसे कि यहाँ पर inline with text select हो automatically जैसे ही हमने को image ली तो यहाँ पर क्या है कि inline with text select है अब notice करोगे तो यहाँ पर आपको देखेगा यह कि काफी जादा यह मतलब shaded है अब मैंने यहाँ पर in front of text लिया इसके लिए और मैं चाहा रहा हूं कि आगे से भी अगर मैं कोई image लेता हूं automatically वो in front of text ही रहे वहाँ पर inline with text ना आके उसका format क्या है in front of text है तो अगर आ नोटिस करोगे कि उसका जो layout है वो यहाँ पर आएगा in front of text इसको थोड़ा खोड़ा कर लेता हम यहाँ पर okay अब इसका layout चेक करते है तो आप देखो कि इसका layout क्या है यहाँ पर notice करो तो आपको यह shaded देखेगा in front of text है यानि कि आप notice कर सकतो है कि यह text के ऊपर आ रहा है तो वीडियो आपको क्यासी लगी प्लीज नीचे comment box में आप ज़रूर बताए अच्छी लगी बुरी लगी समझ में आया नहीं समझ में आया प्लीज कमेंट ज़रूर करें thank you